नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। Telangana से एक न्यूज निकल के आ रहा है दोस्तों, उधर एनिमल रेन हुआ। आपने सही सुना दोस्तों, जानवरों की बारिश हुआ Telangana में। आसमान से फ्रोग्स, Crabs, Fish जैसे ऑर्गेनिजम्स गिरे। तो आज इस वीडियो में इस रेयर ज्योग्राफिकल फिनोमिनन के बारे में हम इन डिटेल डिस्कस करेंगे। ये होने की वजह क्या है, इंडिया में इस तरह के इंसिडेंट्स इससे पहले हुआ है क्या, इसके नेगेटिव इंपैक्ट्स क्या क्या है, वो सबके ऊपर डिस्कशन होगा। शुरुआत करते हैं दोस्तों। Telangana में जगतियाल टाउन के रेसिडेंट्स एक्चुअली चौंक गए। इस बार बारिश में पानी के साथ साथ जानवर भी गिरे। रिपोर्ट्स ऐसे आ रहा है दोस्तों, लोकल रेसिडेंट्स को कम से कम 50 किलोग्राम तक का फिश मिले अपने छत और खेत से। पर मैक्सिमम लोगों ने इसे बाद में डंप किया क्योंकि एक रूमर फैल रहा था कि ये पॉइजनस हो सकता है। वैसे ये पॉइजनस होगा नहीं होगा इसके बारे में कोई वेरीफाइबल एविडेंस नहीं है। तो इस फिनोमिनन को रेन ऑफ एनिमल्स बोलते हैं दोस्तों। ये बेसिकली एक रेयर मीटियोरोलॉजिकल फिनोमिनन है जिसमें फ्लाइटलेस एनिमल्स आसमान से गिरते हैं। फ्लाइटलेस माने जो उड़ नहीं सकते। Most common types of animals इस तरह जो गिरते हैं वो फिश एंड एम्फीबियंस रहते हैं। ऐसे इंसिडेंट्स दुनिया में कई सारे इलाकों में से रिपोर्ट हुआ है। एक सेंट्रल अमेरिकन कंट्री है होंडुरास, उधर तो पिछले 100 साल से ये फिश रेन कॉमन है। होंडुरास में स्पेनिश लैंग्वेज बोलते हैं, स्पेनिश लैंग्वेज में इसे लुविया डे पेसेस बोलते हैं, जिसका मतलब है रेन ऑफ फिश। अब होंडुरास के बारे में बात किया ही है तो होंडुरास का मैप भी डिस्कस कर लेते हैं, आपके एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव में इंपॉर्टेंट है। होंडुरास एक नॉर्थ अमेरिकन कंट्री है दोस्तों, प्रिसाइसली आप सेंट्रल अमेरिकन कंट्री बोल सकते हो। वैसे नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट का सदर्न मोस्ट पार्ट है होंडुरास। होंडुरास का northern most portion Caribbean sea से मिलता है, which is a part of Atlantic Ocean. South western portion Pacific Ocean से मिलता है। बॉर्डरिंग कंट्रीज कौन कौन सा है? सदर्न साइड में निकारागुआ है, वेस्टर्न साइड में ग्वाटेमाला एंड एल साल्वाडोर है। बिल इवांस के meteorological book it's raining fish and spiders के हिसाब से दुनिया में अलग-अलग पार्ट्स में इस तरह के इंसिडेंट्स कम से कम 40 बार होते हैं हर साल। तो ये रेन ऑफ एनिमल्स होने का कारण क्या है दोस्तों? सबसे पहले आपको समझना है ये कोई सुपर नेचुरल फिनोमिनन नहीं है। एक हाइपोथेसिस ये कहता है टोर्नाडिक वाटर स्पाउट्स के कारण ये होता है। अब ये वाटर स्पाउट्स मतलब क्या होता है? ये rotating column of water and spray formed by a whirlwind occurring over the sea और अदर बॉडी ऑफ वाटर। जैसे कि आप इस फोटो में देख सकते हो, समुद्र के ऊपर जब इस तरह के वाटर स्पाउट्स क्रिएट होता है, इतना पावरफुल रहता है ये, इस एरिया में जितने स्पीशीज आएंगे ना वो सबको ऊपर उठा के ले जाएगा।
और ये मीलों तक लेके जा सकता है, इतना पावरफुल रहता है विंड। अब एक टोर्नाडो के टाइम पर विंड का स्पीड और इंटेंसिटी कितना है आप सबको पता ही है। और जैसे जैसे विंड का स्पीड ग्रेजुअली डिक्रीज हो जाएगा, जितने क्रीचर्स उसके अंदर फंसा होगा ना, वो सब नीचे की तरफ गिरेंगे। और ये टोर्नाडो केवल समुद्र में नहीं, लैंड एरियाज में भी हो सकता है। उधर भी वाटर बॉडीज के आसपास जितने क्रीचर्स है उन्हें ऊपर लेके जाएगा और जैसे विंड स्पीड धीरे होगा वो नीचे की तरफ गिरेंगे। फर्स्ट सेंचुरी एडी में इस तरह के एक ओकरेंस को रिपोर्ट किया था Roman naturalist Pliny the Elder ने। कुछ रिपोर्ट्स ये भी कहता है दोस्तों, ये जो फिशेस एंड फ्रॉग्स ऊपर से गिरते हैं ये पॉइजनस हो सकता है, पर इसके बारे में कोई वेरीफाइबल एविडेंस नहीं है दोस्तों, क्योंकि आप खुद सोचिए अगर इस हाइपोथेसिस के ऊपर हम विश्वास करेंगे तो ये पॉइजनस होने का चांसेस कम लग रहा है। अब पिछले कुछ सालों से दुनिया में अलग-अलग एरियाज में से अलग-अलग क्रीचर्स की बारिश सुनने को मिला है। उसमें स्नेक्स है, वर्म्स है, Crabs है, फिश है, फ्रॉग्स है, इवन स्क्विड एंड एलिगेटर्स का भी रिपोर्ट आया दोस्तों। अब ये सच है या नहीं ये पता नहीं, पर ऐसे भी रिपोर्ट्स है। अब इसका एक प्रॉब्लम यह है दोस्तों, टोर्नाडो हाइपोथेसिस के हिसाब से ये जितने क्रीचर्स को ऊपर लेके जाएगा ना, वो उतना ऊपर लेके जाएगा कि इनके शरीर के ऊपर एक लेयर ऑफ आइस जम जाएगा। जब विंड स्पीड कम होगा ये पूरा ब्लॉक ऑफ आइस नीचे गिरेगा। अब आपको पता है ब्लॉक ऑफ आइस मतलब बहुत हेवी रहता है, तो नीचे किसी के ऊपर गिरेगा तो उनको चोट लग सकता है, अगर गाड़ियों के ऊपर गिरेगा तो गाड़ियों को डैमेज हो सकता है। तो मेरा कहने का मतलब है अगर आपके घर के आसपास कहीं इस तरह के इंसिडेंट हो रहा है तो आपको घर के अंदर रहना है, सब कुछ बंद करके। ऐसा नहीं जानवरों की बारिश हो रहा है मैं जाके देखूंगा, पता चला आपका सिर के ऊपर एक बहुत बड़ा ब्लॉक ऑफ आइस आके गिरा और आपको चोट लग जाएगा। फाइनली दोस्तों, इस तरह के सिमिलर इंसिडेंट्स इससे पहले कहां कहां पे हुआ है ये चेक करेंगे। कुछ दिन पहले Telangana का ही भूपलपल्ली डिस्ट्रिक्ट में सिमिलर इंसिडेंट हुआ था in a place called Kaleshwaram. अब Telangana का नॉर्थर्न साइड में है दोस्तों भूपलपल्ली डिस्ट्रिक्ट। इस डिस्ट्रिक्ट का पूरा नाम है जयशंकर भूपलपल्ली डिस्ट्रिक्ट। जयशंकर अगर आपको मालूम नहीं है मैं बता देता हूं, आचार्य जयशंकर बोलते हैं इन्हें, एक इंडियन एकेडमिक थे, सोशलिस्ट थे, जिनके नाम पर भूपलपल्ली डिस्ट्रिक्ट को नाम दिया है जयशंकर भूपलपल्ली डिस्ट्रिक्ट। ठीक है, now last month similar incident हुआ था महादेवपुर फॉरेस्ट एरिया में। अब ये महादेवपुर क्या है? महादेवपुर एक विलेज है, Mahadevpur mandal in Jayashankar Bhupalpally district of Telangana में। तो महादेवपुर एक फॉरेस्ट एरिया है। महादेवपुर फॉरेस्ट एरिया का लोकेशन ध्यान दीजिएगा, Telangana, महाराष्ट्र एंड छत्तीसगढ़ के बॉर्डर एरिया में है। ये सब मैं आपको इसलिए बोल रहा हूं, ऐसे क्वेश्चन बन सकता है। अगर आपसे पूछ लिया जाएगा महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ एंड Telangana स्टेट के बॉर्डर में एक फॉरेस्ट एरिया है, नाम क्या है, तो महादेवपुर फॉरेस्ट एरिया है। अब मैं आपको लोकेशन भी दिखा देता हूं। देखिए Telangana का ईस्टर्न साइड में बेसिकली इधर आता है दोस्तों भूपलपल्ली डिस्ट्रिक्ट। तो इधर महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ एंड Telangana का बॉर्डर है, इधर ही है महादेवपुर फॉरेस्ट एरिया।
फिर देखिए लास्ट ईयर अक्टूबर में उत्तर प्रदेश का भदोही डिस्ट्रिक्ट में भी सिमिलर इंसिडेंट रिपोर्ट हुआ था, जब आसमान से मछलियां गिरने लगे। ठीक है, छोटे छोटे फिशेस देखने को मिला कंधिया गेट एरिया ऑफ छोरी में। अब इंडिया के बाहर भी कुछ सिमिलर इंसिडेंट्स के बारे में 2005 में नॉर्थ वेस्टर्न सर्बिया में थाउजेंड्स ऑफ फ्रॉग्स गिरे थे दोस्तों आसमान से ऑन ओडजाकी टाउन। 2009 में टैडपोल्स गिरे थे जापान में। 2017 में California United States of America में भी फिश रेन हुआ था और 2021 में ईस्ट टेक्सास में भी इस तरह का सिमिलर इंसिडेंट हुआ था। तो दोस्तों दैट्स इट। देखिए एनिमल रेन के रिगार्डिंग कई सारे थ्योरीज है, पर उसमें से सबसे लॉजिकल एंड सबसे कन्विंसिंग थ्योरी है टोर्नाडो वाटर स्पोर्ट का थ्योरी जो मैंने आपको बताया। आई होप आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.